नमस्कार दोस्तों, मैं हूं धर्मवीर और आज हम जानेंगे NaturopathyAwayoflife जो पुस्तक है उसका जो तीसरा चैप्टर है, यानी तत्वों पर आधारित चिकित्सा, एलिमेंट बेस्ड थेरेपी। तो पांच प्रमुख तत्व हैं, पृथ्वी, अग्नि, जल, वायु, आकाश। इसके अतिरिक्त एक जो सबसे महत्वपूर्ण तत्व है जो इन सब तत्वों के ऊपर है, जो सर्वोपरि है, उसके बिना कहते हैं ये चिकित्सा निष्प्राण है, इस चिकित्सा का कोई औचित्य नहीं है। तो वो तत्व है महतत्व, जिसे आत्म तत्व चिकित्सा भी कहते हैं। तो आज उसी की चर्चा हम करेंगे इस वीडियो के अंदर। तो देखिए, प्राकृतिक चिकित्सा श्रद्धा, विश्वास एवं आस्था पर आधारित है, आप सब जानते हैं। इसलिए प्राकृतिक चिकित्सा में महतत्व यानी आत्म तत्व अर्थात ईश्वर के नाम के स्मरण के बिना इस चिकित्सा को अधूरा ही माना जाता है, यानी इस चिकित्सा का कोई औचित्य नहीं है। ब्रह्मांडीय अभिव्यक्ति अर्थात महतत्व का स्रोत जो है वो ईश्वर स्वयं है, भगवान खुद है। तो गीता में भगवान श्री कृष्ण कहते भी हैं दसवें अध्याय के आठवें श्लोक के अंदर कि अहम सर्वस्व प्रभवो मत सर्वम प्रवर्तते, यानी संसार की उत्पत्ति और चलायमान का कारण मैं स्वयं हूं, यानी भगवान श्री कृष्ण स्वयं है, ईश्वर स्वयं है। और साथ में एक जगह पर कहते हैं श्रीमद् भागवत में कि सम्मिश्रित पद प्लवम प्लवम महत पाद पूय याओ मुरारेम, अर्थात भगवान श्री कृष्ण जी के चरण कमलों के नीचे संपूर्ण महतत्व विद्यमान है। <clears throat> Naturopathy के पांचों तत्वों आकाश, वायु, अग्नि, जल तथा पृथ्वी में से प्रत्येक तत्व का मूल यानी शक्ति स्रोत महतत्व ही है। सर्वशक्तिमान ईश्वरीय तत्व से ही पांचों तत्वों में रोग निवारण की शक्ति उत्पन्न होती है। यानी ईश्वरीय तत्व जो महतत्व है, इसी की वजह से जो अन्य पांच तत्व है उनमें रोग निवारण की शक्ति उत्पन्न होती है। केनोपनिषद में एक यक्षोपाख्यान आता है, यक्ष का उपाख्यान आता है, तो उसके द्वारा महतत्व के महत्व को समझाया गया है। बताते हैं कि एक समय ब्रह्मा ने पांचों देवों, जो अग्निदेव है, वायु है, आकाश है, पृथ्वी है, को निमित्त बनाकर असुरों पर विजय प्राप्त की थी। परंतु पंच तत्वों सहित सभी देवों को अभिमान हो गया था और विजय को अपनी महिमा का प्रभाव बताते हुए गौरव महसूस करने लगे। यानी वो पांचों देव समझते हैं कि हमने ही ये जीत प्राप्त की है, किसी की कोई इसमें भूमिका नहीं है, किसी का कोई रोल नहीं है। लेकिन एक्चुअली उनके पीछे ब्रह्मा जी का हाथ होता है।
आ, तो ब्रह्मा जी ने सभी देवों के अहम भाव को जान लिया। ब्रह्मा जी समझ गए कि इन्हें तो अहंकार हो गया है और यक्ष के रूप में उनके सामने प्रकट हो गए उनकी परीक्षा लेने के लिए। तो सबसे पहले बताते हैं कि इंद्रदेव ने अग्निदेव से कहा कि आप जाओ और पता लगाओ कि सामने कौन आ रहा है। तो अग्निदेव जैसे उसके सामने जाते हैं तो यक्ष सबसे पहले प्रश्न करते हैं। अग्निदेव से पूछा कि आप कौन हैं और आप में क्या शक्ति है? तो अग्निदेव में अहंकार था, उन्होंने कहा कि मैं अग्नि हूं, अग्निदेव मुझे लोग कहते हैं, मैं चाहूं तो इस पृथ्वी पर जो कुछ है उसे भस्म कर सकता हूं। अहंकारवश उन्होंने यक्ष के सामने सारी बातें रख दी। <clears throat> यक्ष ने अग्निदेव के समक्ष एक छोटा सा कहते तिनका लाकर रख दिया और उसे भस्म करने के लिए कहा, परंतु अग्निदेव ने अपनी पूरी शक्ति लगा ली, उसके बावजूद भी उस तिनके को जला नहीं सके, समर्थ ही नहीं हो पाए। इसके बाद इंद्र ने वायुदेव को भेजा कि अब तुम जाओ और पता करके आओ ये व्यक्ति कौन है यक्ष रूप में जो है सामने। तो यक्ष ने फिर अग्नि वायुदेव से पूछा कि आप में क्या सामर्थ्य है? तो वायुदेव वायुदेव बोले, इस पृथ्वी पर जो कुछ भी है मैं उसे उड़ाकर कहीं भी ले जा सकता हूं, इतना मेरे अंदर सामर्थ्य है। इसके बाद कहते हैं कि यक्ष ने वायुदेव के सामने तिनका रखकर तिनका रख दिया और कहा कि आप इसे उड़ाकर दिखाइए, परंतु वायुदेव उस तिनके को जरा सा भी हिला नहीं पाए। इसके बाद दूसरे देवताओं को भेजा, परंतु कोई भी देवता अपनी शक्ति व सामर्थ्य को ठीक से प्रदर्शित नहीं कर पाया। इसके बाद यक्ष अंतर्ध्यान हो जाते हैं। तब इंद्र उसी आकाश में जो विद्यमान होती है उमा देवी, उसके सामने अपनी पीड़ा रखते हैं। उमा देवी ने बताया कि सभी देवताओं को अहंकार हो गया था और उसी अहंकार को चकनाचूर करने के लिए स्वयं ब्रह्मा जी यक्ष के रूप में प्रकट हुए थे। तो सभी देवताओं यानी पंच तत्वों के मूल में ब्रह्म ही है, यानी वो महतत्व ही है, यानी वो ईश्वर ही है। यानी जो देवताओं को जो शक्तियां थी उनके पीछे जो हाथ था वो ब्रह्म का ही है, यानी ईश्वर का ही है। <clears throat> आयुर्वेद के जो मनीषी हैं, जिन्हें भगवान धन-, धन्वंतरी के नाम से जाना जाता है, उनकी पूजा भी करते हैं आयुर्वेद के लोग।
रोगों को दूर करने के लिए ईश्वर तत्व कितना अनमोल है, कितना उपयोगी है, इस विषय में कहते हैं। <clears throat> अच्युतानंद गोविंद नाम उच्चारण भेषजात नश्यन्ति सकला रोगा सत्यम सत्यम बदाम्यहम। यानी अच्युतानंद गोविंद यानी ईश्वर का नाम उच्चारण करना सर्व रोग नाशक है। यानी जैसे कहते हैं ना सर्व रोग नाशक काढ़ा, तो भगवान का नाम उच्चारण करना, उस ईश्वर का, अल्लाह का, गॉड का, भगवान का, वाहे गुरु का नाम उच्चारण करना ही अपने आप में रोगों से मुक्त होना है, ऐसा भगवान धन्वंतरी जी एक सूत्र में कहते हैं। <clears throat> इसी प्रकार महात्मा गांधी ने प्राकृतिक चिकित्सा के पांच तत्वों के अतिरिक्त महत तत्व यानी राम नाम तत्व को विशेष महत्व दिया है। महात्मा गांधी जी प्राकृतिक चिकित्सा के बड़े फॉलोअर हुए हैं और बहुत ही अच्छे अनुयायी हुए हैं। उन्होंने राम नाम तत्व को विशेष महत्व दिया है। और महात्मा गांधी कहते हैं कि Naturopathy में राम नाम अर्थात मह तत्वों के बिना यह चिकित्सा पूर्ण नहीं होती, इसका कोई औचित्य नहीं है। यानी राम नाम तत्व को निकाल दिया जाए, ईश्वरीय तत्व को निकाल दिया जाए, मह तत्व को निकाल दिया जाए तो प्राकृतिक चिकित्सा का कोई औचित्य नहीं बचता है, ऐसा महात्मा गांधी कहते हैं। अर्थात वो चिकित्सा इस तत्व के बिना यानी राम नाम के बिना या ईश्वर तत्व के बिना, गॉड के बिना निष्प्राण हो जाती है। तो प्रार्थना, मंत्र, आत्मचिंतन, प्रभु का ध्यान आदि करने से सब प्रकार के रोगों से छुटकारा मिल जाता है। देश दुनिया के सभी धर्म ग्रंथों में बताया है कि प्रार्थना से समस्त चिंताओं एवं कलेशों का नाश होता है। महर्षि अरविंद ने भी कहा है, मनुष्य के अंदर भगवान है, यह एक महान सत्य है। प्रार्थना और ईश्वरानुग्रह से ही मनुष्य इस सत्य का साक्षात्कार कर सकता है, ऐसे महर्षि अरविंद जी कहते हैं अपनी एक रचना में। खान अब्दुल गफ्फार खां हुए हैं, उन्होंने कहा है कि प्रार्थना और नमाज का एक ही मकसद है कि हम अपने आप को सभी प्रकार की दुर्भावनाओं एवं बुराइयों से बरी कर लेते हैं। यानी सभी प्रकार की बुराइयां छूट जाती हैं, सभी प्रकार की दुर-, दुर्भावनाएं छूट जाती हैं। अगर बुराइयां दुर्भावनाएं छूट जाएं, हमारा मन साफ हो जाए, हमारा तन साफ हो जाए, तो बीमारियां भी स्वतः ही दूर हो जाती हैं। इसके अलावा आचार्य विनोबा भावे भी कहते हैं, इस, वो कहते हैं कि इस प्रार्थना को भूख से भी बढ़कर मानते हैं, यानी जो ईश्वर की प्रार्थना है, भगवान का जो स्मरण है, वो भूख से कहीं बढ़कर है। और स्वामी विवेकानंद प्रार्थना को आत्मिक उन्नति के साथ साथ सबके कल्याण के लिए उपयोगी मानते हैं, यानी जो प्रेयर करता है वो आत्मिक उन्नति भी करता है और समाज का भी और सबका कल्याण उसमें निहित होता है, ऐसा स्वामी विवेकानंद जी कहते हैं। और पंच तत्वों के अतिरिक्त मंत्रों से, प्रार्थना से, ईश्वर चिंतन से, ध्यान से, आत्म समर्पण से, भक्ति भाव से, श्रद्धा से, समर्पण से, विश्वास से यदि प्राकृतिक चिकित्सा की जाए तो रोगी निसंदेह बहुत कम समय में आरोग्य प्राप्त कर सकता है, वह पूर्ण रूप से ठीक हो सकता है। वर्तमान में अनेक प्रकार के अनुसंधान यानी रिसर्च हुए हैं और उनसे पता चला है कि प्रार्थना, मंत्रोच्चारण और ईश्वर का ध्यान आदि करने से भयंकर से भयंकर रोगों से छुटकारा पाया जा सकता है। देखिए, एक विशेष बात मैं आपको बताता हूँ। प्रार्थना, मंत्रोच्चारण, ध्यान आदि का अभ्यास अपनी संस्कृति, देश, धर्म, मजहब आदि के अनुसार आप कर सकते हैं। कोई बाध्यता नहीं है कि आप राम का नाम ही लें, आप कृष्ण का नाम ही लें, आप हनुमान जी का नाम लें, आप अल्लाह का नाम लें, आप वाहे गुरु का नाम लें, किसी का भी नाम ले सकते हैं अपने धर्म और संस्कृति के अनुसार। इस चिकित्सा की यही सबसे खूबसूरत बात है कि इसमें महत तत्व या आत्म तत्व की प्राप्ति के लिए बाध्य नहीं किया जाता, कहीं भी कोई बाउंडेशन नहीं है, क्योंकि ये एक स्वैच्छिक है, अर्थात अपना स्वयं का भाव और प्रेरणा है। और भगवान राम को मानने वाले राम नाम का जप कर लेते हैं या उस तत्व को उच्चारण कर लेते हैं। भगवान श्री कृष्ण को मानने वाले या उनके अनुयायी अनुयायी जो हैं वो हरे कृष्णा का तत्व का जाप कर लेते हैं या उस तत्व को महत्व देते हैं। गुरु नानक देव जी के अनुयायी वाहे गुरु तत्व को महत्व देते हैं या उनका उच्चारण करते हैं। मुस्लिम संप्रदाय के लोग खुदा का खुदा को महत्व देते हैं, अल्लाह को महत्व देते हैं। इसी तरह ईसाई धर्म में ईसा मसीह को महत्व दिया जाता है। तो सभी का अपना अपना है, इसमें कोई बाउंडेशन नहीं है और कोई कठिनाई नहीं है, कोई जटिलता नहीं है। तो आप अपने देश और अपनी संस्कृति, अपने धर्म, अपने मजहब के अनुसार किसी भी एक तत्व का आप उच्चारण कर सकते हैं। तो क्योंकि सभी देशों में, सभी धर्म ग्रंथों में, परंपराओं में अपने अपने ढंग से इस प्रार्थना का प्रावधान बताया गया है। तो आज के लिए इतना ही।